नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Jyotish Granth Ganga में। दोस्तों, कर्ज कितना भी बड़ा क्यों ना हो, जल्दी उतर जाएगा। अगर आप इन उपायों में से कोई एक उपाय भी करते हैं तो निश्चित तौर पर आप कर्जा मुक्त हो जाएंगे। दोस्तों, कर्ज या फिर किसी प्रकार के लोन का सर पर होना जिंदगी को दुविधा में डाल देता है। कर्ज मुक्त जीवन ही सबसे सुखमय जीवन होता है। कर्ज लेना जितना आसान होता है, उसे चुकाना उतना ही मुश्किल हो जाता है। कई बार कर्ज लेने के बाद उसे वापस लौटाना भारी पड़ जाता है और पूरी जिंदगी कर्ज चुकाते चुकाते समाप्त हो जाती है। किसी भी व्यक्ति के लिए कर्ज बहुत बड़ी दुविधा होती है। कर्ज में डूबा हुआ व्यक्ति सदैव चिंता में रहता है। कर्ज होने पर उसका पूरा परिवार कष्टों का सामना करता है। कर्ज की वजह से मानहानि, पैसों की तंगी और पारिवारिक कलह झेलने पड़ते हैं। कर्ज में व्यक्ति अपने और अपने परिवार के लिए मुसीबत बन जाता है। कर्ज लेते वक्त ही दुविधा के बारे में सोचने की सावधानियां बरतने की आवश्यकता होती है, नहीं तो इन मुश्किलों को टालना नामुमकिन सा लगने लगते हैं। हमेशा ध्यान रखें, आप कभी भी मंगलवार या शनिवार के दिन कर्ज ना ले, क्योंकि इस दिन लिया कर्ज उतारने में काफी दिक्कतें आ सकती है। शनिवार को लिया हुआ कर्ज कभी समाप्त ही नहीं होता। शनिवार के दिन ना तो कर्ज के लिए आवेदन करें और ना ही कर्ज के कागजात पर हस्ताक्षर करें। चर लग्न मेष, कर्क, तुला और मकर में कर्ज लेने पर वह शीघ्र उतर जाता है, किंतु चर लग्न में कर्ज ना दे। कर्ज लेते समय चर लग्न में पांचवें और नौवें स्थान में शुभ ग्रह और आठवें स्थान में कोई भी ग्रह ना हो, वरना कर्ज बढ़ता ही चला जाएगा। आठ अंक शनि का माना जाता है, तो आठ, सत्रह और छब्बीस तारीख को कर्ज कभी ना ले। इन तारीखों पर लिया गया कर्ज आपके जीवन को मुश्किल कर देता है। कर्ज के आवेदन पर काली स्याही से हस्ताक्षर ना करें, इसे अशुभ माना जाता है। ऐसा कर्ज जल्द आपका पीछा नहीं छोड़ता। कोशिश करें कि कर्ज अगर लेना ही हो तो सोमवार, बुधवार या शुक्रवार के दिन ही कर्ज ले। इन दिनों पर लिया गया कर्ज बहुत जल्दी उतर जाता है। इसको चुकाने में कोई बड़ी दिक्कतें नहीं आती। कर्ज के लिए आवेदन करते समय, हस्ताक्षर करते समय हमेशा ईश्वर का स्मरण करें। ईश्वर से कहे, हे प्रभु, यह धन भी आपका है और मैं भी आपका हूँ, इसे चुकाने में मेरी सहायता करें। ऐसे कर्ज से जल्दी छुटकारा मिल जाता है, किंतु कई बार कर्ज में व्यक्ति बुरी प्रकार फंसता चला जाता है, कोर्ट कचहरी के मामलों में उलझ जाता है।
अगर ऐसा कुछ हो जाए तो ऐसे में आप कुछ उपाय कर ले। कर्ज से मुक्त होना आसान नहीं किंतु मुश्किल भी नहीं है। कर्ज कितना भी बड़ा क्यों ना हो, जरूर उतर जाएगा। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे karz_mukti के कुछ आसान उपाय। कुछ उपाय पान के पत्ता के जो कि बीड़े में प्रयोग किया जाता है, उस पत्ते को लेकर कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबाएगा। पान को हिंदू धर्म में लगभग सभी कार्यों में शुभ माना जाता है। स्कंद पुराण के अनुसार समुद्र मंथन के समय पहली बार पान के पत्ते का उपयोग किया गया था। तभी से यह पत्ता हर शुभ कार्य में इस्तेमाल होने लगा। पूजा पाठ से लेकर किसी भी शुभ कार्य में पान के पत्ते को जरूर शामिल किया जाता है। ज्योतिष और उपायों में भी इसे बेहद प्रभावशाली माना जाता है। माना जाता है कि बुध ग्रह का पान से गहरा नाता है। यह धन की मुश्किलों को भी दूर करता है। अगर आप कर्ज में बुरी प्रकार धंस चुके हैं, लगता है कि निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, हर कोशिश करने के बाद भी कर्ज उतारने में सफलता नहीं मिल रही है, तब पान के पत्ते का यह उपाय आपके जीवन की मुश्किलों को दूर कर देगा। उपाय करने के लिए एक साबुत यानी जो कटा फटा हुआ ना हो ऐसा साफ सुथरा पत्ता ले, पत्ते का डंठल ले, हरे रंग का ताजा पत्ता ले, उस पर तो लौंग और इलायची रख दे। अब इस पत्ते को मोड़कर पान का बीड़ा बना ले और मंगलवार की शाम के समय स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण कर हनुमान जी के मंदिर में जाएं और उन्हें यह पान का बीड़ा अर्पित कर दे। तीन महीने तक लगातार हर मंगलवार को यह प्रयोग करें। किसी मंगलवार को अगर आप खुद नहीं जा पाते हैं तो आपके बदले में कोई और भी इसे कर सकता है। उस दिन तामसिक का सेवन ना करें, सात्विकता बनाए रखें। जल्दी हाई कर्ज चुकाने के रास्ते बनते नजर आएंगे। आसानी से आपने ऋण मुक्त हो जाएंगे। हनुमान जी की शरण में जो आ गया, हनुमान जी उसका बेड़ा पार लगा देते हैं, आपकी सारी मुश्किलों को खत्म कर देते हैं। अब एक दूसरा उपाय, कई बार ऐसी परिस्थितियां आ जाती है कि कर्ज लेने के बाद मुश्किलें बढ़ जाती है। आम आदमी और किस्तों का मेल नहीं बैठ पाता, ना पर्याप्त धन आता है, ना कार्यों में आने वाली रुकावट कम होती है। जब आता है तब कई बार अपने चार साथियों को साथ लेकर आता है। नौकरी व्यवसाय में उसी वक्त दिक्कतें आनी शुरू हो जाती है। पैसे कहीं फंस जाते हैं, शुभ कार्यों में रुकावट आती है, सगे संबंधी मुंह फेर लेते हैं। लगता है कि आप चारों ओर से घिर चुके हैं।
तब ऐसे में एक छोटा सा उपाय जरूर करके देखें। इस उपाय के लिए भी आपको एक पान का पत्ता लेना है। साबुत ताजा हरे रंग का पान का पत्ता लीजिए। डंठल हटा इस पत्ते के चिकने साइड को नीचे कर दें और खुरदरी साइड को ऊपर करें। उस रूखे साइड पर दो लौंग रख दे। अब सावधानी से दोनों हाथों में इस पान के पत्ते को उठाकर बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें। हाथ जोड़कर ईश्वर से प्रार्थना करें, जो आपके काम में रुकावट आ रही है, जो जो आपके जीवन में मुश्किलें आ रही हैं, वो पान के पत्ते के साथ बह जाएं। वह बहता हुआ पानी आपकी तमाम परेशानियों को अपने साथ बहा ले जाएगा। जल्द परेशानियां दूर हो जाएगी। कार्यों में सफलता मिलने शुरू हो जाएगी। हर संकट से बाहर निकलने का रास्ता सामने दिखने लगेगा। बहुत ही कारगर उपाय हैं, जरूर आजमा कर देखें। और एक उपाय जो आप नवरात्रि में कर सकते हैं, आपके ऊपर अगर कर्ज बढ़ता जा रहा है तो आप नवरात्रि में जितने दिन हो सके रोज पान के पत्ते पर हिम लिखकर मां दुर्गा को अर्पित कर दें। नवमी के दिन आप उस पान के पत्तों को अपनी तिजोरी में रख दें और एक छोटा सा बताते हैं, आप खुद या आपके घर का कोई भी सदस्य, कोई महिला सदस्य भी आपके बदले में कर सकती हैं, किंतु महिलाएं हनुमान जी को छुए नहीं। ऋण मुक्ति के लिए मंगलवार की रात एक विशेष उपाय किया जाता है। उपाय वाले दिन नमक ना खाए, सेंधा नमक खा सकते हैं। इस दिन बिना लहसुन प्याज का खाना खाए। रात में स्नान उपरांत ग्यारह बजे से एक बजे के बीच में आपको यह उपाय करना है। रात के समय चारों ओर शांति होती है और आप प्रभु से आसानी से जुड़ पाते हैं। घर में हनुमान जी के सामने आसन लगाकर बैठ जाएं। दीपक जलाएं, हनुमान जी को लाल पुष्प अर्पित करें और फिर ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। ये प्रयोग नियमित रूप से आपको कम से कम ग्यारह मंगलवार तक करना है। जल्द ही कर्ज से छुटकारा मिल जाएगा। ग्यारह हफ्तों तक हर हफ्ते में एक दिन मंगलवार को आपको यह उपाय करना है और रात को ग्यारह बजे से एक बजे के बीच ही करना है। जल्द से जल्द आप कर्ज से मुक्त हो जाएंगे। पुरुष मंगलवार के दिन दक्षिण मुखी हनुमान जी को सिंदूर अर्पित करें। महिलाएं लाल पुष्प अर्पित करें। घर में तीन बार सुबह शाम शंख जरूर बजाएं और प्रभु से ऋण मुक्ति की प्रार्थना करें। आसान सा किंतु बहुत प्रभावशाली उपाय है। यह karz_mukti के लिए कुछ और उपाय भी आप कर सकते हैं। आप ऋण मोचन मंगल स्तोत्र का पाठ कीजिए या कनकधारा स्तोत्र का पाठ नियमित रूप से करेंगे तो भी कर्जों से राहत मिल जाएगी। कर्ज की दुविधा आपको परेशान नहीं करेगी। उपायों के मेहनत, लगन और नियमितता कर्ज उतारने में बड़ी काम आती है।
आप मंगलवार के दिन थोड़ा ही सही पर कर्ज उतारने का प्रयास जरूर करें। थोड़ा थोड़ा करके नियमित रूप से अगर आप ऋण चुकता करते जाएंगे तो आसानी होगी। छोटी रकम कम ही सही किंतु कर्ज चुकता करने के लिए अलग से निकाल कर रख दें या चुकता करें, कर्ज जल्द ही उतर जाएगा। यदि आपको बात बात पर गुस्सा आता है तो मंगलवार के दिन सुबह उठकर स्नान करने के बाद हनुमान जी की पूजा करें, फिर पूरे दिन उपवास करें। मान्यता है कि प्रत्येक मंगलवार को ये उपाय करने से धीरे धीरे गुस्सा कम होने लगेगा। आपको खुद स्वयं में बदलाव महसूस होंगे। यदि मंगल ग्रह खराब है और आपको अशुभ फल दे रहा है तो आप प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं। प्रतिदिन नहीं कर पा रहे तो हर मंगलवार को हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करें। इससे मन से नकारात्मक विचार दूर होते हैं, भय से मुक्ति प्राप्त होती है और मन शांत रहता है। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर यदि इस वीडियो में दी गई जानकारी समझ आ गई हो तो वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दें और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले ताकि आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी तहे दिल से धन्यवाद करते हैं।